आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे एक और नई वीडियो में। तो आज हम बात करने वाले हैं टिस्टेन कंपनी के पॉपुलर प्रोडक्ट ग्रीन मिरेकल के बारे में और डिटेल से जानेंगे कि इसमें कौन सा केमिकल कंपोजिशन पाया जाता है, क्या इसके मोड ऑफ एक्शन और बेनिफिट है, कौन कौन से कॉम्बिनेशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन कौन सी फसलों पर आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, क्या इसका प्राइस और डोज है, क्या इसके प्लस पॉइंट है और क्या इसका नेगेटिव पॉइंट है। तो इन सभी बातों के बारे में हम आज के वीडियो में पूरा डिटेल से बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके केमिकल कंपोजिशन के बारे में। अगर केमिकल कंपोजिशन के बारे में बात की जाए तो इसमें plant extract plus fatty acid chain पाई जाती है, जो कि एक प्रकार से एल्कोहल आधारित न्यू जनरेशन का एक एक प्रकार का एंटी स्ट्रेस है। इसके साथ में अगर इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करें, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। उसके साथ में हमारा जो प्लस पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट है उसमें हम आपको बहुत ही बेहतरीन जानकारी प्रोवाइड कराने वाले हैं। अगर इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो ग्रीन मिरेकल मुख्य रूप से सूर्य से जो आने वाली किरणें रहती हैं उनको रिफ्लेक्ट करने के सिद्धांत पर काम करता है। साथ ही ये फसल के किसी प्रकार का स्ट्रेस हो उस स्ट्रेस से फसल को बाहर निकालता है। जिससे अगर स्ट्रेस देखा जाए तो केमिकल स्ट्रेस हो गया, उसके बाद वाटर स्ट्रेस हो गया, टेम्परेचर स्ट्रेस हो गया, ठंड का जो विंटर स्ट्रेस होता है, इन सभी प्रकार के स्ट्रेस से फसल को बाहर निकालता है। अगर केमिकल स्ट्रेस के बारे में अगर डिटेल से बात करें तो केमिकल स्ट्रेस से किसान आए दिन जूझते रहते हैं। जैसे कि हर्बिसाइड का स्ट्रेस हो गया, हर्बिसाइड का इस्तेमाल करने के बाद आपकी फसल जलने लगती है और ऐसी कंडीशन में किसान को समझ नहीं पड़ती कि हम इस्तेमाल क्या करें। तो कुछ जो किसान है ग्लूकोज का यूज़ करते हैं, लेकिन मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आपकी फसल में हर्बिसाइड का अगर स्ट्रेस हो गया तो ऐसी कंडीशन में आप ग्रीन मिरेकल का उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि आपकी जो वेजिटेटिव स्ट्रक्चर है ये फिर से स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ में अगर केमिकल स्ट्रेस में और अगर डीप से बात करें तो आपका जो इंसेक्टिसाइड का स्प्रे है उसके साथ में आप फंगिसाइड का स्प्रे लेते हो तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, कभी-कभी अगर ओवरडोसिंग हो गई तो ऐसी कंडीशन में आपकी जो फसल है वो फूल और फल दोनों ही ड्रॉप करने की समस्या आपकी फसल में आने लगती है। तो अगर आपकी फसल में फूल और फल ड्रॉपिंग की समस्या आ रही है तो ऐसी कंडीशन में भी आप ग्रीन मिरेकल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अधिकतर जो किसान वेजिटेबल लगाते हैं, वेजिटेबल वाले किसानों को ग्रीन मिरेकल का इस्तेमाल अधिकतर करना चाहिए। इसके साथ ही अगर टेम्परेचर स्ट्रेस की बात करें तो टेम्परेचर में अक्सर आप देखोगे कि टेम्परेचर में जो गर्मी की समस्या रहती है, गर्मी में अगर आपका वाटर मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं हो पा रहा है, आपका जो पानी है दो दिन चार दिन छः दिन आगे पीछे हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आप ग्रीन मिरेकल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि कुछ हद तक जो वाटर स्ट्रेस है उसको ये कंट्रोल करके रखता है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कॉम्बिनेशन के बारे में। तो कॉम्बिनेशन आप किसी भी प्रकार के कॉम्बिनेशन में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसमें कोई भी झंझट नहीं है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके क्रॉप स्प्रे के बारे में। तो आप किसी भी प्रकार की फसल में, जैसे कि अनाज वर्गीय फसल होगी, फल वर्गीय होगी, फूल वर्गीय होगी, सब्जी वर्गीय होगी, औषधि वर्गीय, लगभग जितनी भी आपकी फसलें हैं किसी भी फसल का आप किसी भी फसल में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इसके प्राइस और डोज के बारे में बात करें तो इसका जो प्राइस है सात सौ से आठ सौ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आपको मार्केट में मिल जाएगा। अगर आपको मार्केट में दुकान से आप परचेस नहीं कर पा रहे हैं तो ऑनलाइन भी आपको आठ सौ रुपये प्रति लीटर के हिसाब से आसानी से मिल जाएगा। अगर इसके डोज के बारे में बात करें तो दो से तीन एम एल प्रति लीटर के हिसाब से आप इसका इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दो एम एल भी यूज़ करेंगे तो भी आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद बात कर लेते हैं इसके प्लस पॉइंट और नेगेटिव पॉइंट के बारे में। तो इसका सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है ये वाटर मैनेजमेंट बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। उसी के साथ में मैं आप सभी को उदाहरण देकर समझाना चाहूँगा। उदाहरण से आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आएगा।
उदाहरण की अगर बात करें तो जब भी आप गर्मियों के मौसम में 40 से 50 डिग्री जो टेम्परेचर होता है, ऐसी कंडीशन में आप किसी भी बड़े पेड़ के नीचे से निकलोगे तो क्या होता है कि आपको पानी की हल्की हल्की बूंदें लगती हैं। तो ये बूंदें आती कहाँ से है? पौधा क्या होता है, जब भी टेम्परेचर के स्ट्रेस में होता है अपनी पत्तियों से पानी को छोड़ना स्टार्ट कर देता है। कुछ और कुछ इसी प्रकार की जो समस्या है वो फसलों के साथ भी होती है। तो फसलों को इस प्रकार की समस्या को कंट्रोल करने के लिए अगर टेम्परेचर स्ट्रेस को कंट्रोल करते हैं तो इसके लिए ग्रीन मिरेकल का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे क्या करता है कि ग्रीन मिरेकल आपकी जो फसल है उसको चारों तरफ से प्रोटेक्ट कर देता है। मतलब उसकी पत्तियाँ, उसके साथ फ्लावर, उसके साथ फल, इन सभी के ऊपर एक पतली सी हल्की सी कांचनुमा एक लेयर चढ़ जाती है, जो कि एक प्रकार से टेम्परेचर के स्ट्रेस को कंट्रोल करती है और आपका जो पौधा पानी को छोड़ना स्टार्ट कर देता है वो स्टार्ट बंद कर देता है। इसी के साथ में मैं आप सभी को एक उदाहरण और देकर समझाना चाहूँगा। एक उदाहरण की अगर और बात करें तो पाली हाउस और जो नेट हाउस है उसमें क्या होता है कि टेम्परेचर को मैनेजमेंट किया जाता है। इसी प्रकार से ये आपका ग्रीन मिरेकल ये एक प्रकार का पाली हाउस और नेट हाउस है, जो कि लिक्विड तरीके से काम करता है, जो कि लिक्विड रूप में होता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी जानकारी कुछ इन्फॉर्मेशन लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। बाकी एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।